Hello traders, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो पे हम लोग बात करने वाले हैं Margin Trading Facility के बारे में जो धन आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो सबसे पहली बात मैं बता दूं, जो ये Margin Trading Facility है यहाँ पे आपको फोर एक्स मार्जिन तक मिल रहा है। अगर आप इसको इंट्राडे करते हो, Margin Trading Facility का बात नहीं करो, अगर आप नॉर्मल इंट्राडे करते हो तो यहाँ पे आपको फाइव एक्स तक जो है मार्जिन आपको देखने को मिलता है, जो आपको धन प्रोवाइड करता है। तो चैनल पे पहली बार अगर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, उस वीडियो को लाइक कर दे। तो जैसे कि कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, तो उससे रिगार्डिंग लोगों के माइंड में काफ़ी सारे डाउट निकल के बाहर आ रहे थे, तो मैंने सोचा कि इस वीडियो में उस डाउट को अच्छे से क्लियर किया जाए। तो इस वीडियो पे मैं आपको पूरा डिटेल एक्सप्लेन करने वाला हूँ Margin Trading Facility के बारे में, क्या-क्या चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले अभी यहाँ पे आप देख सकते हो अनलिमिटेड होल्डिंग पीरियड, यानी कि आप इसको अनलिमिटेड डेज तक होल्ड रख सकते हो, यहाँ पे आपको जितना मन करे। दूसरा है कि यहाँ पे आपको 75% तक मार्जिन जो है आपको धन प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि अगर यानी एक लाख रुपए का स्टॉक्स उठाना है और आपके पास है 25,000 रुपीज़, तो धन आपको जो है 75,000 रुपीज़ आपको प्रोवाइड करता है। यहाँ पे आपको टोटल 1 लाख रुपीज़ हो जाएगा और जो फोर एक्स मार्जिन है उसके मुताबिक आप यहाँ पे अपना ट्रेड्स कर सकते हो। 950 प्लस स्टॉक्स पे आप इस पे जो है इम्प्लीमेंट कर सकते हो MTF वाला जो फीचर है। उसके बाद MTF funding estimator भी आपको देखने को मिलता है। उसके बाद जो इंटीग्रेटेड ऑर्डर फ्लो, यानी कि आप जो है अपना एग्जिस्टिंग ऑर्डर पे ही MTF का ऑप्शन चूज़ कर सकते हो ताकि आपको बहुत ईजी सिंपल लगे, इनका यही कहना है। सेकेंडली जो है यहाँ पे आप देख सकते हो डेडिकेटेड MTF section, अगर कोई भी, अ, ट्रेड कर रहे हो MTF को लेके तो यहाँ पे अलग से इसका सेक्शन बन जाएगा ताकि आपको पता रहे कि कौन सा शेयर्स जो है MTF option features के थ्रू पे हम लोगों ने उस पर, अ, बाय करके रखा है। और उसके बाद जो है सेल इंस्टेंटली, यानी कि विदाउट अनप्लेजिंग करके आप इसको डायरेक्टली जो है सेल कर सकते हो। पहले अनप्लेजिंग करो फिर सेल करो, यहाँ पे ऐसा सिस्टम नहीं, आप डायरेक्टली इसको सेल कर सकते हो। उसके बाद जो है interest free funding T plus, two days, यानी कि कहने का मतलब है कि अगर कोई स्टॉक टी प्लस टू है तो आप यहाँ पे तब तक उसको जो है फ्रीली यूज़ कर सकते हो, बट मोस्टली अभी मैं देखने को मिल रहा है कि T plus one rule follow कर रहे हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे मल्टीपल लॉट्स, यानी कि वन चार्ज, यानी कि एक ही स्क्रिप्ट पे अगर आप नंबर ऑफ ऑर्डर्स पे ज़्यादा है तो उस पे जो है एक ही स्क्रिप्ट के ऊपर ही चार्जेस लिया जाएगा, इनका कहना है। उसके बाद इजी प्लेज प्रोसेस, यानी कि अगर आपके पास कोई भी कैश में होल्डिंग्स पड़ा है या नॉन कैश में होल्डिंग्स पड़ा हुआ है तो उसको आप कैसे प्लेज करोगे MTF बेनिफिट्स को उठाने के लिए ये चीज़ भी हो जाएगा। यहाँ पे कोई हिडन चार्जेस नहीं है और कोई एडिशनल एफर्ट भी आपको देने के लिए ज़रूरत नहीं है। तो ये किन लोगों के लिए बेनिफिट है? Swing traders, B T S T traders, long term investor और धन यूज़र्स। उसके बाद how does M T F work, यानी कि अगर आपके पास दस हज़ार है तो अगर आप इसको MTF को ऑप्शन को चूज़ करते हो तो यहाँ पे आपको धन देता है तीस हज़ार, तो टोटल आप अभी चालीस हज़ार का जो है स्टॉक्स को ट्रेड कर सकते हो पोजीशन के लिए। और instant M T F pledge feature जो है इसको अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो ये आपको चार बजे से लेके नौ बजे तक आपको ये डेफिनेटली करना पड़ेगा। अगर आप नहीं करोगे तो ये जो है आपका जब सेटलमेंट के टाइम पे टाइम आएगा तो वहाँ पे आपको पूरा पैसा देना पड़ेगा। अगर पूरा पैसा नहीं रहेगा तो वो ऑटोमेटिक स्क्वायर ऑफ कर देगा। इसको मैं कल ही बता दिया था कैसे MTF option को चूज़ करना है। अब आते हैं डायरेक्टली फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस पे। यहाँ पे आपके जो भी माइंड पे डाउट हो गए वो I guess सब कुछ क्लियर हो जाएंगे। तो देखिए Margin Trading Facility क्या है, यहाँ पे तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे अगर आपके पास ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है तो आप यहाँ पे स्टॉक्स खरीदना चाहते हो तो यहाँ पे आपको धन सेवेंटी फाइव थाउजेंड के तरफ से आपको फंडिंग मिल जाएगा। सेकेंडली आप इसको ट्रेड कैसे करोगे ये भी मैंने आपको बता दिया। थर्ड जो है यहाँ पे जो आप क्या-क्या कोलेटरल की तरह यूज़ कर सकते हो फॉर मार्जिन फंडिंग के लिए, ये कैश हो या फिर नॉन कैश होल्डिंग हो, वो भी आप जो है यहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आप कितना लंबा टाइम तक इसको होल्ड कर सकते हो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो अनलिमिटेड नंबर ऑफ डेज तक आप होल्ड कर सकते हो। बट हाँ, वो अगर आपका होल्डिंग्स जो है वो अगर, अ, बीस परसेंट से नीचे अगर चला जाता है आपका होल्डिंग्स, तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपका स्क्वायर ऑफ कर देगा, अ, सेल कर देगा। फाइव नंबर है यहाँ पे कितना इंटरेस्ट आपको देना पड़ेगा, तो यहाँ पे आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा zero point zero four three eight percent per day, यानी कि अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो एक साल में आपको सिक्सटीन परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन है कि यहाँ पे प्लेजिंग कैसे जो है काम करता है वर्क, मतलब MTF जो है सिस्टम इसको फीचर को वर्क करने के लिए। तो देखिए अगर आपने कोई भी शेयर्स को बॉट किया है MTF option को चूज़ करके, तो यहाँ पे आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करना पड़ेंगे। सबसे पहले आपका पोजीशंस पे जाना पड़ेगा। पोजीशंस पे जाने के बाद आपको यहाँ पे कब जाना है, चार बजे के बाद जाना है, ठीक है। आपने मान लीजिए आज आपने ट्रेड किया, ओके, आज आपने ट्रेड किया चार बजे, आज शाम को चार बजे के बाद आपका पोजीशंस पेज पे जाना है। वहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑथराइज your holding, वहाँ पे आपको टैप करना है। ऑथराइज करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाएगा कि आपने कौन सा वाला ऑप्शन स्टॉक जो है वो टी प्लस वन है या टी प्लस टू है, वो आपको दिखाई देगा। उसके बाद जब आप ऑथराइज कर दोगे तो यहाँ पे आपका C D S L page open हो जाएगा, जिसमें आपको एक ओ टी पी रिसीव होगा। यहाँ पे उसके बाद जो T plus one T plus two का जो होल्डिंग्स है वो अलग-अलग आपको जो है, जो सेपरेट है यहाँ पे आपको प्लेस करना पड़ेगा, जो कि आपको दो बार ओ टी पी आएगा यहाँ पे इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, तो यहाँ पे पूछा है कि आपको दो ओ टी पी क्यों चाहिए होल्डिंग्स के लिए। तो ये एक्सचेंज का रेगुलेशन है, इसके वजह से जो है आपको टी प्लस वन डेज़ का या टी प्लस टू का जो सेटलमेंट है उसके हिसाब से आपको ये चीज़ फॉलो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो मन में सवाल उठता होगा कि क्या होगा अगर मैं नहीं किया तो, मतलब कि मैं प्लेज नहीं किया तो फिर क्या होगा। इस सिनेरियो में बोला है कि अगर यहाँ पे कोई भी स्टॉक कंटिन्यू होता है टी प्लस टू तक तो, तो वो जो है आपका जो भी पोजीशन रहेगा वो आपका नॉर्मल होल्डिंग में चला जाएगा, MTF होल्डिंग में नहीं जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कह रहा है कि अगर आप इसको नहीं करोगे, प्लेज नहीं करोगे, तो आपका जो है नॉर्मल होल्डिंग्स में चला जाएगा, ना कि MTF होल्डिंग्स पे। तो यहाँ पे आपका जो है इनसफिशिएंट बैलेंस हो जाएगा, तो ये जो है ऑटोमेटिकली जो है ये सेल कर देगा टी प्लस सेवन डेज पे जो इनका सिस्टम है। उसके बाद बोला है कि कौन से शेयर्स एलिजिबल है मार्जिन फंडिंग के लिए। ये लिंक जो है मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे या कमेंट सेक्शन पे, आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। तो उसके बाद पूछा गया है कि आप इसको एग्जिट कैसे करोगे मार्जिन फंडिंग पे। तो सिंपली है कि आप जब एग्जिट करना चाहोगे MTF ऑर्डर को सिलेक्ट करोगे सेलिंग के टाइम पे, यहाँ पे कोई भी अलग से आपको अनप्लेज नहीं करना पड़ेगा सेलिंग करने के लिए, आप इंस्टेंटली इसको सेल कर सकते हो। तो अब क्वेश्चन आता है कि चार्जेस क्या है प्लेजिंग और अनप्लेजिंग के लिए। तो प्लेजिंग और अनप्लेजिंग के लिए ट्वेल्व पॉइंट फाइव रुपीज़ लगता है और जो जीएसटी है सबके लिए ट्रांजेक्शन के हिसाब से आपका लगेगा। तो यहाँ पे पूछा गया है क्या मैं यहाँ पे BTST कर सकता हूँ MTF के थ्रू पे। तो हाँ बिल्कुल आप कर सकते हो, लेकिन आपको जो है ट्वेंटी परसेंट अप फ्रंट मार्जिन चाहिए फॉर सेलिंग होल्डिंग्स। यहाँ पे एक एग्जांपल भी है कि अगर आपके पास पच्चीस हज़ार रुपया है और आप रिलायंस को बाय करना चाहते हो, जो कि इन लोग फोर एक्स मार्जिन आपको प्रोवाइड करते हैं, तो इसका मतलब है कि रिलायंस पे आप एक लाख तक का जो है बाय कर सकते हो। लेकिन अगर आप इसको सेलिंग करना चाहते हो नेक्स्ट डे तो आपको अपफ्रंट मार्जिन लाना पड़ेगा बीस हज़ार का। तो अब बोला है कि किस केस में अगर मेरे पास MTF होल्डिंग है तो वो लिक्विडेट कैसे होगा आरएमएस के थ्रू पे, यानी कि रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम उनके हिसाब से कैसे होगा। तो अगर आपके पास MTF होल्डिंग है और आप उसको प्लेज नहीं कर रहे हो टाइम से, यानी कि उसी दिन अगर आप प्लेज नहीं कर रहे हो तो वो आपका स्क्वायर ऑफ कर देगा। दूसरा है कि अगर आपका जो मार्जिन है वो मेंटेन नहीं है, यानी कि तीसरा जो आपका होल्डिंग्स है वो ट्वेंटी परसेंट से नीचे अगर गिरने लगा तो ऑटोमेटिक स्क्वायर ऑफ कर देगा। तो I hope आपका जो भी माइंड में सवाल था वो जो है क्लियर हो गया होगा। अगर स्टिल इससे रिगार्डिंग कुछ और डाउट है तो डेफिनेटली इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, तो मैं कोशिश करूँगा उसको रिप्लाई करने का। तो अभी हम लोग आते हैं अपना टेलीग्राम चैनल पे। तो जैसे कि आज नवंबर फोर है, मैंने अपडेट किया था बंधन बैंक को स्टॉक को लेके। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं बंधन बैंक पे। तो बंधन बैंक पे आप देख सकते हो आज जो है कंटिन्यूसली सेलिंग आया है। ये डेली का कैंडल है तो इसको मैं 15 मिनट्स पे लगा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही स्टॉक थोड़ा सा गैप अप ओपन किया उसके बाद सेलिंग हमें देखने को मिला, उसके बाद अगेन फिर से सेलिंग हमें देखने को मिला। तो मैं वेट किया हूँ two two seven point one zero level पे मैं बाय करूँगा। अगर ये लेवल मेरा स्टॉप लॉस होता है तो मैं नीचे लेवल का ज़रूर से ज़रूर इसको ट्रेड करूँगा। तो इसीलिए मैंने दो एंट्री रखा है, जस्ट इन केस ये ऊपर वाला लेवल अगर स्टॉप लॉस हिट करता है तो मैं नीचे वाला लेवल इसको जो है एंट्री लूँगा। क्योंकि आप अगर इसको चेक करोगे तो बहुत ज़्यादा सेलिंग प्रेशर है, तो मैं भी हो सकता है ये हम लोग का एंट्री जो है स्टॉप लॉस करवा दे। तो इसका बैकअप करने के लिए मैं इसको रखा हूँ। और ये जो two zero four point seven five है इसको आप इन्वेस्टिंग के लिए भी रख सकते हो, काफ़ी अच्छा स्टॉक है बंधन बैंक। बट यहाँ पे कुछ लोगों का हिम्मत बिल्कुल भी नहीं होगा कि ये बहुत ऊपर से सेलिंग होके नीचे आ रहा है। बट ट्रस्ट मी गाइज, ये जो है स्टॉक अगर आप इसको होल्डिंग पे रखते हो तो ये काफ़ी ऊपर आपको आने वाले टाइम पे देखने को मिलेगा। क्योंकि अगर आप इस प्राइस स्टॉक को देखोगे मंथली का, तो ये देखिए मंथली का पूरा एकदम लो पे ही आ चुका है। और यहाँ से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि थोड़े दिनों के बाद हमें यहाँ से अपमूव हमें देखने को मिल सकता है। तो ये हमारा स्विंग ट्रेडिंग के लिए बिल्कुल वैलिड है और इन्वेस्टिंग के लिए भी बिल्कुल वैलिड है। तो अब आते हैं हम लोग का एशियन पेंट। तो एशियन पेंट मैं बहुत टाइम से इस हमेशा वीडियो में मेंशन करते आया हूँ, तो आज इस स्टॉक को देख भी लेते हैं। तो एशियन पेंट पे मैंने आपको एंट्री बताया था, इसको मैं वापस से वन आवर या फिर फिफ्टीन मिनट्स पे लगाता हूँ ताकि यहाँ पे प्रॉपर आपको विजिबल हो सके। तो एशियन पेंट में आपको बहुत टाइम से कह कह रहा हूँ कि अक्टूबर 24 का मैंने रिसर्च दिया था 3044 पे, और जो हमारा एनिवर्सरी वाला वीडियो मैंने अपलोड किया था यूट्यूब पे, वहाँ पे भी मैंने क्लियरली मेंशन किया था कि हमको टारगेट जो है वहाँ पे 10 टू 20 पॉइंट्स इजीली देखने को मिलेगा। तब जो है I guess thirty one sixty के आसपास यहीं पे कहीं पे प्राइस था, तो वहाँ से हम लोग को यहाँ पे कहीं पे प्राइस था, वहाँ से हम लोग को जो है और 20 पॉइंट्स का अपमूव हमें देखने को मिलेगा। तो आज फाइनली वो हमें अपमूव देखने को भी मिल गया है। तो ये आप देख पा रहे हो 3184 जो है आज जो है प्राइस हाई लगाया है। तो यहाँ पे अगर मैं नीचे जाऊँ तो ये देखिए मैंने अपडेट भी किया था इसको, 3176 हाई लगाया 10 पॉइंट्स का और दूसरा 10 पॉइंट्स का अगेन ये 3180 के ऊपर जो है क्लोजिंग दिया है। तो ये आप देख सकते हो एग्जैक्टली आप इसको बैक टेस्ट भी कर सकते हो। ये जो मैंने कॉल दिया है अक्टूबर 24 को, आप 24 से पहले देखो प्रॉपर एंट्री हमें मिला, स्टॉप लॉस को बिना हिट किए प्राइस ऊपर चला गया। तो दूसरा जो है बात हम करेंगे यहाँ पे सेल का। सेल का यहाँ पे आप देख सकते हो अक्टूबर 9 को एनालिसिस आया था 76.20 का। यहाँ पे हम लोग सेल का भी देख लेते हैं। सेल का आप देख सकते हो 76.20 पे मैंने यहाँ पे आपको बाई एंट्री करने के लिए दिया था और ये थोड़ा सा ट्रेड टाइगर में जो है अच्छा यहाँ पे शो करता है, बट यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू पे थोड़ा सा ये मिसमैच कर रहा है। तो यहाँ पे जो है प्रॉपर आपको एंट्री मिला और आप देख सकते हो 84.35 का हाई लगाया है और ये आप इसको होल्ड पे भी रख सकते हो, आने वाले टाइम पे और ऊपर जाएगा। तो मैं इसका टारगेट 100 रखा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको होल्डिंग के लिए भी रख सकते हो, काफ़ी अच्छा स्टॉक है। बस आप इसको ट्रेल करते जाओ इसको और प्रॉफिट्स जो है इसको एंजॉय कर सकते हो। तो ये था वीडियो, इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। और यहाँ पे अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो हमारे ग्रुप पे तो डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको हमें जो है व्हाट्सअप के थ्रू पे, इंस्टाग्राम के थ्रू पे हमें कॉन्टैक्ट करना है और वहाँ पे आपके मेल पे सारी इन्फॉर्मेशन चली जाएगी। Thank you so much video को देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye, take care.